साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal भर्ती में जैसा मैंने दोपहर में जो वीडियो बनाया था, मैंने बताया था कि जो आयोग है उसकी तरफ से affidavit लगाया जा रहा है और जो हमारी तरफ से थर्ड पार्टी जो खड़ी हुई है उसकी तरफ से affidavit लगा दिया गया है और अब ये शो होने लगा है। शायद आपने देख भी लिया होगा, नहीं देखा होगा तो मैं बता देता हूँ अभी, ठीक है। और ये एक अच्छी खबर है क्योंकि आयोग के द्वारा थोड़ी सी सी कोशिश करी जा रही है, तो ऐसा लग रहा है कि आयोग अब इसके लिए तैयार है और आठ तारीख के लिए शायद अब अगर मैंने पहले भी बताया फिर बता देता हूँ, आठ तारीख को अगर बेंच पूरे दिन बैठेगी तो कोई सुनवाई होने से रोक नहीं सकता है। अगर वो कह नहीं सकते एक परसेंट, लेकिन ninety nine point nine nine percent अगर शाम तक बेंच बैठेगी तो आपकी सुनवाई होगी। और पॉइंट वन परसेंट तो कुछ भी नहीं कह सकते भाई, सीधी बात है, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता वो तो बात अलग की है। देखो साथियों, ये तुम्हारा इक्यावन आठ सौ सतहत्तर जो ये है और ये श्री आर्य यादव भाई वाला है। और इसमें आ, कल जो मैंने सुबह के टाइम पे बताया था कि इसमें जो कैबिएटर बन चुका है आयोग, एक तो पहली बात तो ये सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत सारी चीज़ों में कैबिएटर बन चुका है आयोग। लेकिन अभी जो अभी पाँच तारीख के शो हो रहा है, अब यहाँ पर देखो ये चीज़ जो affidavit लगा है ना, एडिशनल affidavit, ये दिख रहा है ये एम आर शमशाद, और ये पाँच चार दो हज़ार चौबीस में लगाया गया है। और ये तुम्हारा सारा का सारा ये ब्यौरा इसका दे रखा पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये affidavit लगा दिया गया है और affidavit के लिए अब जो affidavit क्यों लगाया गया है मैं बता देता हूँ आपको। affidavit ये लगाया गया है कि जितने भी रिट थी हाई कोर्ट में पेंडिंग जिस पे स्टे लगा था वो रिट सारी हट गई हैं और इसी के लिए ये affidavit लगाया गया है। अब वो एसएलपी का दिमाग में ये बैठ रहा है दिमाग में कि ये एसएलपी आज तो एक्सेप्ट रिजेक्ट नहीं हुई, लेकिन वो क्लब कर दी गई है आठ तारीख की स्टे में, तो इसमें कोई फ़र्क पड़ेगा? लेकिन फ़र्क तो नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन सही बात तो ये है कि आगे भविष्य में कुछ नहीं कह सकते, लेकिन फ़र्क कुछ नहीं पड़ना चाहिए। जिस बिहाफ पर स्टे लगाई गई थी वो उसका कारण ही खत्म हो जाता है, तो स्टे का कोई मतलब नहीं होता है। लेकिन देखते हैं, जैसे मैंने बता देता हूँ, एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये नोटिस मैंने आपको दिखाया था और ये इंटरलॉक्यूटरी एप्लीकेशन है M M A diary number ग्यारह दो सौ तेईस, और ये जितनी भी रेट थी ना सारी सारी ये सब खत्म हो चुकी हैं, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने बताया था आपको, ठीक है। और यही जो affidavit है, जितनी भी रेट थी हमारी, चाहे किसी भी प्रश्न पे हो, सारा खत्म हो चुका है। अभी सोलर वाली एसएलपी है, ये तुम्हारी हाई कोर्ट में नहीं है, हाई कोर्ट के बेसिस पे ही इसमें स्टे दिया गया था। वो बात अलग है कि अब इसमें क्या होगा फर्दर, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ अगर आठ तारीख को बेंच पूरे दिन बैठेगी तो कोई भी आपकी सुनवाई रोक नहीं सकता। वो पॉइंट वन परसेंट की इसलिए नहीं कह रहा हूँ मैं क्योंकि कुछ भी हो सकता है भाई, बेंच उठ जाए बीच में, ना बैठे, उस दिन आए ही नहीं हिमा कोहली और वो अमानुल्लाह सर, तो फिर कुछ नहीं कह सकते भाई, सीधी बात ये है। अगर पूरे दिन बैठेगी तो कोई नहीं रोक पाएगा, ये बात समझ लेना आप, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा वीडियो, और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।